हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में गुणनखंड करना सिखाएंगे और इस वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को बिल्कुल आसानी से और बेहतरीन तरीका से गुणनखंड को करना सिखाया जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गुणनखंड करने के लिए क्या किए हैं, यहाँ एक प्रश्न ले लिए, ठीक। तो गुणनखंड में होता क्या है कि यहाँ एक्स स्क्वायर है और एक्स स्क्वायर के साथ गुना में क्या है, कुछ भी नहीं है, यानी एक है। जैसे मान लीजिए अगर एक गुना एक्स स्क्वायर करते हैं तो भी क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर ही होगा। अगर दो एक्स स्क्वायर कहीं लिखा हुआ है, यानी एक्स स्क्वायर के साथ में क्या है, दो जो है गुना में है, यानी दो गुना एक्स स्क्वायर हो जाता। लेकिन यहाँ क्या दिए हुआ है, सिंपल एक्स स्क्वायर है, यानी इसके साथ में एक गुना में है। और लास्ट वाला देखेंगे तो लास्ट कितना है, बीस है। तो एक्स स्क्वायर के गुना में रहता है वो और लास्ट जो रहता है वो उसको गुना किया जाता है। तो एक्स स्क्वायर के साथ में क्या है, एक है, तो यहाँ एक हो जाएगा। और लास्ट में क्या दिए हुआ है, बीस है, तो यहाँ बीस लिख देंगे, ठीक। तो यहाँ एक में जब बीस से गुना करेंगे तो कितना आएगा, बीस आएगा, तो यहाँ बीस लिख दिए, ठीक। तो अब इसके बाद क्या करेंगे, बीस को ऐसे दो संख्या में तोड़ेंगे जिसको जोड़ने पर नौ आ जाए और गुना करने पर बीस आ जाए। तो चलिए अब चेक करते हैं। यहाँ अगर बीस है, इसको करेंगे दस गुना दो तो ये क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा। लेकिन जोड़ने पर कितना हो रहा है, बारह हो जाएगा, और घटाने पर कितना होगा, आठ होगा, नौ नहीं आ रहा है। तो आइए अगला अब ट्राई करेंगे। जब बीस को ऐसे अगर तोड़ते हैं पाँच गुना चार तो कितना हो जाएगा, पाँच चौका बीस आ जाएगा, और पाँच और चार को जोड़ेंगे तो नौ आ जाएगा। यानी इस दो संख्या में अगर तोड़ते हैं तो गुणा करने से बीस आ जाएगा और जोड़ने पर बीच वाला आ जाएगा। तो इसी को क्या करेंगे, यहाँ पे अप्लाई करेंगे, ठीक। तो आइए अब सॉल्व करते हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ एक्स स्क्वायर पहले से है तो यहाँ एक्स स्क्वायर लिख देंगे, ठीक। उसके बाद यहाँ नौ के जगह पे हम लोग कितना लिख सकते हैं, यहाँ पाँच है तो पाँच एक्स लिखेंगे और प्लस यहाँ चार है तो क्या लिखेंगे, चार एक्स लिखेंगे। यानी पाँच एक्स और चार एक्स को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, नौ एक्स हो जाएगा। तो नौ एक्स के जगह पे हम लोग कितना लिख सकते हैं, पाँच एक्स प्लस चार एक्स लिख सकते हैं, ठीक। तो यहाँ लिखेंगे प्लस पाँच एक्स प्लस चार एक्स, ठीक। अब उसके बाद लास्ट में क्या है, प्लस बीस है तो प्लस बीस यहाँ लिख देंगे। अब इसमें हम लोग क्या करेंगे, इस दोनों में से और इस दोनों में से हम लोग कुछ ना कुछ कॉमन निकालेंगे। यानी कॉमन होने वाला होगा तो निकलेगा और कॉमन नहीं होने वाला होगा तो नहीं निकलेगा। तो आइए चेक करते हैं। यहाँ एक्स स्क्वायर है और यहाँ पाँच एक्स है, तो यहाँ से कॉमन निकल जाएगा। वो क्या निकलेगा, अगर x common लेते हैं तो निकल जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे x जब कॉमन लेंगे तो अंदर कितना बचेगा, यहाँ x square है तो यहाँ x बचेगा और यहाँ प्लस है तो प्लस देंगे। अब इसमें से x बाहर आ गया है यानी कॉमन में आ गया है तो अंदर कितना बचेगा, पाँच बचेगा, तो यहाँ पाँच लिख देंगे, ठीक। अब उसके बाद इस दोनों में से अब देखेंगे कॉमन क्या आएगा, तो यहाँ चार एक्स है, यहाँ बीस है, यानी इसमें से चार कॉमन लिया जा सकता है क्योंकि बीस में से चार कॉमन ले लेंगे और यहाँ चार है तो चार कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, प्लस चार कॉमन हो जाएगा। तो जब यहाँ से चार कॉमन आ गया तो अंदर कितना बचेगा, ये वाला x बच जाएगा, तो यहाँ x लिखेंगे, उसके बाद प्लस है तो प्लस देंगे। अब 20 में से जब चार कॉमन आ गया तो क्या बचेगा, पाँच बच जाएगा, क्योंकि चार से जब 20 में भाग देंगे तो पाँच आएगा, ठीक। अब इसके बाद क्या करते हैं, यहाँ और यहाँ अगर सेम आ जाता है ब्रैकेट के अंदर में तो हम लोग समझ लेंगे कि जो हम लोग गुणनखंड किए हैं वो सही है। अगर ब्रैकेट के अंदर में डिफरेंट आ जाए तो आप लोग ऊपर जरूर एक बार चेक कर लीजिएगा क्योंकि गलती हो जाता है। तो अगर दोनों सेम आ रहा है तो सही है। तो अब इसके बाद क्या करेंगे, इस दोनों में से किसी एक को लिख लेंगे, तो यहाँ से लिखेंगे x plus पाँच, यानी इस दोनों ब्रैकेट में से एक को लिख लिए। अब उसके बाद क्या करेंगे, बाहर बाहर जो है इसको भी एक ब्रैकेट के अंदर में लिख लेंगे, तो यहाँ x है तो x लिखेंगे, यहाँ प्लस चार है तो प्लस चार लिख देंगे, ठीक। यानी x plus पाँच इंटू एक्स प्लस चार, यही इसका क्या हो गया, गुणनखंड हो गया, यानी यही इसका आंसर हो गया। तो चलिए इसी पे एक और क्वेश्चन लेकर उसको सॉल्व करके समझते हैं। तो यहाँ दूसरा प्रश्न ले लिए हैं, क्या है, तीन एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स प्लस आठ है। इसमें हम लोग पहले क्या करेंगे, देखेंगे कि एक्स स्क्वायर के साथ में गुना में क्या है, तो एक्स स्क्वायर के साथ में गुना में तीन है क्योंकि तीन एक्स स्क्वायर है, तो यहाँ से तीन ले लेंगे और उसके बाद देखेंगे कि लास्ट में क्या है, तो लास्ट में आठ दिए हुआ है, तो इसके साथ क्या करेंगे, आठ को गुना कर लेंगे, तो तीन आठ कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, तो यहाँ चौबीस लिख देंगे, ठीक। अब इसके बाद क्या करेंगे, इसमें इस चौबीस को ऐसे दो भाग में बांटेंगे कि गुना करने पे 24 आ जाना चाहिए और उसको जोड़ने या घटाने पे माइनस दस आना चाहिए। तो आइए इसको चेक करते हैं। यहाँ 24 है तो इसको पहले हम लोग तोड़ेंगे कि तीन गुना आठ, तीन गुना आठ करेंगे तो तीन आठ चौबीस तो हो जाएगा, लेकिन इसको अगर जोड़ रहे हैं तो ग्यारह आएगा और घटा रहे हैं तो पाँच आएगा यहाँ, लेकिन माइनस दस है तो माइनस दस नहीं आ रहा है। तो अब अगला चेक करेंगे, चौबीस को फिर अगर तोड़ते हैं छः गुना चार यानी छः चौका कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, और इसको अगर जोड़ेंगे तो कितना आएगा, दस आ जाएगा, यानी इस पे ये लागू हो सकता है। तो आइए अब इसी पे इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा, तीन एक्स स्क्वायर है तो लिखेंगे तीन एक्स स्क्वायर, उसके बाद यहाँ माइनस दस एक्स है तो इस दोनों को ही ऐसे लिखेंगे कि माइनस दस एक्स आ जाना चाहिए। तो यहाँ छः है तो माइनस छः एक्स लिखेंगे, अब यहाँ चार है तो माइनस चार एक्स लिखेंगे। अब दोनों को अगर सॉल्व करते हैं तो क्या हो जाएगा, माइनस दस एक्स आ जाएगा।
यानी इसके जगह पे हम लोग इसको लिख सकते हैं। तो आइए लिखते हैं, यहाँ माइनस छः एक्स माइनस चार एक्स, यहाँ क्या है प्लस आठ है तो प्लस आठ लिख देंगे, ठीक। अब इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ से और यहाँ से इस दोनों पार्ट में से कॉमन लेंगे। तो यहाँ से पहले देखेंगे क्या कॉमन हो सकता है, यहाँ तीन एक्स स्क्वायर है, यहाँ छः एक्स है, तो यहाँ से तीन एक्स जो है कॉमन लिया जा सकता है। तो तीन एक्स इसमें से कॉमन जब आ गया तो सिर्फ इसमें एक्स बच जाएगा, तो यहाँ एक्स लिखेंगे, उसके बाद यहाँ माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह लगाएंगे। अब यहाँ से तीन एक्स कॉमन आ चुका है, तो तीन एक्स जब कॉमन आ गया है तो यहाँ से क्या बचेगा, दो बचेगा, तो यहाँ दो लिख देंगे, ठीक। अब इसके बाद क्या करेंगे, इस पार्ट को देखेंगे इसमें क्या कॉमन हो सकता है। यहाँ चार एक्स है और यहाँ आठ है, तो इसमें से माइनस चार को जो है कॉमन लिया जा सकता है। तो माइनस चार जब कॉमन आ गया तो सिर्फ यहाँ से एक्स बचेगा और यहाँ प्लस है, जब माइनस में कॉमन आ गया तो यहाँ माइनस हो जाएगा, और आठ में से जब चार कॉमन ले लिए तो यहाँ से क्या बचेगा, दो बच जाएगा, ठीक। अब इसके बाद देखेंगे दोनों ब्रैकेट में सेम है या नहीं, तो यहाँ भी x minus दो है और यहाँ भी x minus दो है, यानी ब्रैकेट के अंदर में हम लोगों को सेम आ गया है, यानी हम लोग जो गुणनखंड कर रहे हैं ये सही है। अब आगे इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, इस दोनों में से किसी एक को लिखेंगे तो यहाँ हो जाएगा x minus दो। अब उसके बाद बाहर वाला जो है इसको एक ब्रैकेट के अंदर में लिख देंगे, तो एक ब्रैकेट देंगे और यहाँ तीन एक्स है तो तीन एक्स लिखेंगे। अब यहाँ माइनस चार है तो माइनस चार लिख देंगे, ठीक। इस प्रश्न का गुणनखंड क्या निकल कर आ गया, x minus two into three x minus four, यानी यही इसका क्या हो गया, आंसर हो गया। तो चलिए आप लोग भी इसी प्रकार से गुणनखंड को बिल्कुल आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। I hope कि इस वीडियो में आप लोग अच्छे से समझे होंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you.